हेलो एवरीवन कैसे हूँ आप सब उमीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल अच्छे होंगे और बहुत खुश होंगे आप सभी का आपके अपने चैनल एसकी ब्लोक्स में बहुत बहुत स्वागत है तो फ्रेंड्स सबसे पहले आप सभी को मेरी प्यार बरी राधे रादे तो फ्रेंड्स आज मैं आप सभी के लिए वर्दमान कंपनी की ब्लू बैल उन लेकर आई हूँ इसमें मेरे पास 57 से 58 कलर एवलेबल हैं आज की वीडियो में 10 गलर दिखाऊंगी और 10 के 10 बेहद सुन्दर है जो बहने न्यू जूडी हैं वो सबसे पहले तो चैनल को सबस्क्राइब करके बैल आइकन को आल पर प्रेस कर ले तो आपको जो है वहाँ पर नौटिफकेशन मिल जाएगा कि नई वीडियो आ गई है तो आप उसको आसानी से देख सकते हो अब देखिएगा आज की वीडियो में 10 कलर आने वाले हो और 10 के 10 बेहद सुन्दर हैं पेमेंट आपको पहले करनी होगी फोन पे गूगल पे नेट वैंकिंग पे टियम जो भी सुविधा आपके पास हो सब तरह से पेमेंट हो जाएगी और पेमेंट करने के बाद ही यहां से आपके पारसल को आपके अड्रेस पर कोरियर किया जाएगा कैस ओन डिलिवरी की सुविधा मेरे पास नहीं है क्योंकि मैं आल इंडिया में बाई इंडिया पोस्ट के दवारा ही पारसल भेजती हूँ तो cash on delivery देना मेरे बस की बात नहीं है बहुत सारी बेहनों के message होते हैं कि क्या cash on delivery है तो बेहनों cash on delivery तो नहीं है payment आपको पहले ही करनी होगी payment के बाद आपके parcel को courier कर दिया जाएगा पूरे भारत में चाहिए आप कहीं पर भी रहते हो पारसल आपके घर पर पहुँच जाएगा कितनी भी दूर हो साथ से आट नो दिन का time लगता है दूर से दूर जो पारसल आते हैं और पहुँच जाता है कुछ बहनों के comments होते हैं कि आप कहां से हो मैं सोनी पत सेक्टरते इस हरियाना से हो ठीक है जी अब पेमेंट आप होगी है पहले करनी होगी सिपिंग चार्जेज का ये है कि वर्दमान ओस्वाल में मिला कर भी अगर आप एक केजी आएक केजी से ज़्यादा उन लेते हो तो आपका सिपिंग फ्री हो जाएगा पूरे भारत में और अगर आप ओडर करते हो 100 ग्राम से लेकर 900 ग्राम उन तक तो आपका 50 रुपे उसमें एक्ट्रा सिपिंग चार्जेज एड हो जाएगा ये हो गई है जानकारी और जो बहने न्यू जुडती है उनसे मैं एक बार फिर हाथ जुडती हूँ कि बैनो प्लीज आप फोन कोल या वीडियो कोल मत किया करो आप फोन करते हो तो मेरे पास आपका फोन नहीं आता है फोन कहीं और जाता है वाटसप करते हो तो मेरे पास आता है आपकी बात वाटसप पे मुझसे होती है तो आप only वाटसप किया करो तो चलिए और प्राइस देखे पहले से कोने में डाल रखा आप ध्यान से देख लीजिए यह जो कोने में प्राइस लिखा है 100 रुपे की 100 ग्राम उन है 1000 रुपे की 1 केजी है बहुत सारी बैनों के यह मैसेज होते हैं कि हमें तो एक पॉंड उन लेने तो एक पॉंड का होता है 400 ग्राम 100 ग्राम के चार गोले यानि 400 ग्राम एक पॉंड तो 100 ग्राम उन 100 रुपे की है तो 400 ग्राम कितने की होगी 400 की सिपिंग चार्ज एड़ करके 50 रुपे साड़े 400 रुपे पे करना होगा ठीक है अब चलिए आपको संदर संदर कलर दिखाते हूं यह देखिए हो 10 गोले लेने हैं अलग कलर के ले लो मुझे कोई दिक्कत नहीं है लेकिन आप अपना देख लिजी आप जो भी बना रहे हो एक बार में पूरी मात्रा में उन लेना कहीं ऐसा ना हो कि 150 ग्राम उन के उपर आपका स्वेटर जैकेट बीच में अटक जाए और फिर आपको दुबारा कलर ना मिले और फिर आपको पतानी कब तक रखना पड़े दिक्कत हो जाती है इसलिए थोड़ी ज़्यादा हो तो काम आती है कम पड़ी वियों में बड़ी समश्या होती है यह देख लिजी यह है शेड नमबर आपका 95 वाकी शेड नमबर आपको याद करने की जरूरत नहीं है जहां पर रेट डाल दिया ना मैंने 100 रुपे की 100 ग्राम उसके साथ ही जो कलर दिखाऊंगी उसकी जो है शेड नमबर आ जाएगी आप सिरफ कलर पसंद कर लो और जो आपको अच्छा लगे उसका स्क्रिन शोट ले लो और इस वर्टसप नमबर पे भेज ठीक है जी एक कलर हो गया अब मैं आपको इसका दूसरा कलर दिखाती हूं यह देखो यह है बटर क्रीम कलर है वही इसमें एक आता है ओफ वाइट और यह है क्रीम कलर जो हम बटर क्रीम बोलते ना वह वाला कलर है इसकी शेड नमबर नो होती है ओफ वाइट की अठारा होत अगर हम इस लेबल को उतारे ना ये अलग ही वजन होता है ये पूरा 100 ग्राम का एक गोला होता है और वर्दमान कंपनी की उन है तीन प्लाई सिंगल तार वाली उन है ये देखे मैं आपको दिखा भी देती हूँ ये देखो और बहुत सारी बेन इसी चीज में कंफ्यूज है कि तीन प्लाई 4 प्लाई में क्या अंतर होता है कुछ भी अंतर नहीं होता है तीन प्लाई 4 प्लाई ब्राबरी है कुछ जादा अंतर नहीं है आप सिरफ इतना पूछा करो कि इस उनमें सलाई कितना नंबर की लगेगी तब आप आइडिया कर पाओगे इसमें 9 और 10 नंबर किस लाई लगाईए आपका जो प्रोजेक्ट न बहुत फिनिशिंग के साथ बनेगा आप इसे बच्चों के स्वेटर जैंड स्वेटर लेडी जैकेट कोटी कुछ भी बनाईए बेहद मुलायम वाली उन है एक दम सोफ्ट है बहुत सोफ्ट है ये उन पे रुआ नहीं और इक लिएक कितना प्यारा राणी इप लिए बहुत है यह नदेखा दिया आपको प्रोपर को कैमरा फोकस नहीं करपाता है मैं आपको वहीं पर प्रोपर बता दूगी कि इसमें अंतर है वट जो दिखार ही है न अब तक केक में भी अंतर नहीं आया सारे बिल्कुल नैचुरल आ रहे हैं, जो कलर है जैसा है वैसा ही दिख रहा, बस आप पसंद कर लो कि मुझे ये कलर अच्छा लग रहा, ये देखो कितना प्यारा कलर है, अब बच्चों के लिए लो चे बड़ों के लिए लो, जिनको लाइट कलर का शोक है उनके लिए देखाती हूँ, ये देखो, जैंट्स लैडी दोनों के लिए बहुत ही सुंदर कलर है, बहुत ही सुंदर, एक दम मस्त कलर, और जैसा दिक रहने बैनो प्रोपर कलर आएगा, कोई चेंज नहीं आएगा, और पास में देखो बिल्कुल कैमरे के पास करके आपको दिखाती ह फिनिशिंग देख लो, आप उन में कितनी अच्छी है, और जो बैने पहले मंगवा चुकी है ना, ब्लू बैल की उनों जिसको पहले से पता है, उनको तो है ये है कि हाँ, इस उन में की क्वालिटी एक नमबर की है जमाकती, देखो, कंपनी इस पे जो सलाई लिखती है ना, वो आठ और नो लिखती है, आठ और नो इसलिए लिखती है, जिन बैनों के हाथ बड़े टाइट चलते हैं वो आठ नमबर ही लगाएं, जिनके नॉर्मल चलते हैं वो नो लगाएं, ठीक है, और दस नमबर का मतलब होता है, जैसे ह हम जेंट स्वेटर बनाते हैं, तो border दस से बना के नोह नंबर उपर लगा ले, बच्चों के सैट बनाने हो, या लड़ि ज्कोटी बनानी हो, तो हम पूरा नोह नंबर से बना ले, जिन hiçbir पन टाइ पो आठ नंबर से बना ले, नहीं मैं बनाती हूँ, तो मैं तो के सारे कलर वहां से देखके चोईस करना हो कि हम एक साथ सारे कलर देख लेते हैं उन में से पसंद कर लेंगे तो आप develop शेड़ है कि аст बोट संदर कलर है मतलब आप qualities के लिए बनाओ जैटस के लिए बनाओ बनाओ जुराब बनाओ, लेग वारमर्स बनाओ, टोपी बनाओ, मफलर बनाओ, जो आपका मन करें, और एक और बहुत सारी बहनों का यह होता है कि हमें क्रोश्य वाली उन्चे तो क्रोश्य वाली को स्पेशल वूल नहीं होती है, यही होती है, हाँ किसी को भई, थोड़ी बारिक पतली वाली बना सकते हो, यह कलर हो गया आपका अब देखिए आपको एक महंदी कलर दिखाती हूँ बड़ा डिमांड में यह कलर और पिछले साल नहीं आये थे यह कलर अब की बार आये है, देखो महंदी कलर, कितना प्यारा सा जैंड लेडिस दोनों के लिए बेस्ट कलर है, यह बहुत प्यारा लगेगा, दोनों पर अच्छा लगेगा एकदम से, छोटे बच्चों के भी आप दो तीन कलर मिला के बड़ा एक यूनिक सा स्वेटर तयार कर सकते हो, जो की रेडि मेट लुक में आएगा, यह देखिएगा आइडियाज तो आज कल यूटूब पर इतने मिल जाते हैं, डारक डारक कलर मिला के कैसा कैसे स्वेटर बनाएब बस बनाने वाला चाहिए, आइडियाज की कोई कमी नहीं है, भरे पड़े हैं यह देख लिजिए, शेड नमबर दो है, यह देखो बेबी पिंक कलर बहुत डिमांड रहती है बेबी पिंक की, बेबी गर्ल्स के लिए बनाओ बेबी बोईज के लिए बनाओ निवबोर्न बेबी पर ऐसे कलर बड़े प्यारे लगते हैं, लड़कियों के लिए आप टोफ बनाओ, अपने लिए कोटी बनाओ बहुत सुन्दर लगेगी, देखो आप इस उन से जो चाहो वो प्रोजेक्ट बना सकते हो सलाई और क्रोशया दोनों से यह हो गया अब मैं एक कलर आपको दिखाती हूँ, देखिए पहले मैंने जो दिखाया था वो डारक रानी दिखाया था अब मैं थोड़ा सा लाइट वाला दिखाऊंगे, देखो कितनी सुन्दर सी शेड है यह शेड इतनी प्यारी है कि आप बस पुछो मत शेड नमबर आएगी इसकी 20 20 नमबर है यह अब मैं आपको एक आखरी का कलर दिखाते हूँ ग्रे में ग्रे मैंने एक दिखाया ना पहले वो थोड़ा अलग है और यह बिलकुल ही अलग है यह देखो सिल्वर ग्रे कलर बोलते हैं भई इसको यह देख लीजिए का ब्लू बैल का और शेड नमबर आएगा 631 अगर आप सोच रहे होगे हमें जैंट के लिए एक लाइट से कलर में स्वेटर बनानी है जो मैली भी ना हो और चाहे कुड़ते पजाम में के साथ पैनो पैंट शेट के साथ पैनो जिसके साथ भी पैनो तो जैंट के लिए बड़ा ही प्यारा कलर है लैडीज के लिए भी आप बना सकते हो जैंट के लिए बना सकते हो कई कलर में मिक्स करके बच्चों के लिए बना सकते हो ये देख लीजे तो भेनो 10 कलर दिखाए हैं 10 के 10 बहुत सुंदर कलर है अगर आपको इन में से कोई भी कलर पसंद आया हो तो आप उसका स्क्रिन शोट ले लो और इस वर्टसप नंबर पर मुझे बेज दो और जो वहने मतलब पहले से जूड़ी हुई है उनसे मैं एक रिक्वेस्ट जरूर करना चाहूंगी कि आप मेरी इस वीडियो को जो आपके जान पहचान वाले हैं जो कि स्वेटर बुनते हैं जिनको उन खरीदनी होती है आप उन तक ये वीडियो जरूर शेयर कर दिया करो ताकि आपके भरोसे पर वो ओर्डर कर सके क्योंकि क्या होता है कोई भी नया कश्ट मर जब जूड़ता है तो उसको अंदर से एक संका होती है कि पता नहीं कहीं फ्रोड तो नहीं हो जाएगा हम पैसे दे दे हमारा माल आएगा की नहीं आएगा ये मैं समझ सकती हूँ क्योंकि आजकल धोखा सब जगब बहुत होता है तो जो पहले से जूड़ी हुई है वह अपने साथ-साथ दूसरों को भी चैनल के साथ जोड़े तो आपका बहुत-बहुत धन्यवाद होगा बड़ी किरपा होगी आपके तो वीडियो में इतना ही वीडियो को लाइक करके शेयर करना आज की इस वीडियो में इतना ही मिलते है नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार प्यार भरी राधे राधे आप सब खुश रहिए अपना अपना ध्यान रखिए खूब इन्जोय कीजिए